वित्वर्ष 2018 से 19 खत्म होने में बस तीन महीने बागी हैं और डायर एक टैक्स कलेक्शन बजट में तैलक्षे से पीछे चल रहा है ऐसे में आयोकर विभाग ने टैक्स अधिकारियों से कर वसूली बढ़ाने को कहा है इसके लिए टैक्स चोरी की आशंका वालों का सर्वे कर और उनके खिलाफ कोर्ट में मुकदमा दायर करने का निर्देश दिया गया है बकाया वसूली और इस साल की डेमांड में सिर्फ एक दशमलव एक पर सेंथ बढ़ोतरी सर्वे में टैक्स अधिकारी कर दाता द्वारा घोशित आय को वेरिफाई करते हैं CBD चेर्मेन सुशील चंदरा ने इस सिलसिले में सभी प्रिंसीपल चीप कमिशनरों को पत्र लिखा है CBD आयोकर विभाग की शीर्ष बाडी है डायर एक टैक्स में व्यक्त गत्त आयोकर और कमपनी कर आते हैं CBD चेर्मेन के पत्र के मताबिक पिछले वर्षों की बकाया वसू चंदरा के अनुसार मौझूदा वित्वर्ष में दिसंबर तक प्रत्यक्ष करसंगरा सिर्फ 13.6% बढ़ा है जो बजट में तय लक्षे से कम है CBD प्रमुखने लक्षे हासिल करने के लिए कुछ तरीके भी बताए हैं खासतर है के मामलों में अधिकारियों को दूसरे उपा प्रॉपर्टी बेच सकते हैं जान बूज कर कर देने से बचने वालों के खिलाफ कोट में मुकदमा दर्ज कराया जाए टीडियेस पर नजर रखी जाए बड़े डिपॉल्ट करने वालों के खिलाफ कारेवाई की जाए प्रॉपर्टी बेचने वालों द्वारा जमा किये advance tax को verify किया जाए dividend distribution tax की भी जाज की जाए